नमस्कार साथियों, मैं प्रिंस स्वागत करता हूँ आपका अपने चैनल Coaching Junction पे। और आप पढ़ रहे हैं UP TET के लिए पर्यावरणीय अध्ययन, जिसमें हम पिछले साल में जो सवाल पूछे गए हैं UP TET में पर्यावरण अध्ययन से संबंधित, वही सवालों का एनालिसिस कर रहे हैं, विश्लेषण कर रहे हैं। और दो तीन सीरीज़ हो चुकी है और उसके माध्यम से हमने आपको काफ़ी कुछ पढ़ाया भी है, टॉपिक वाइज विश्लेषण किया है। तो आज मैं चाहता हूं कि आज जो है एक बार और इसी तरह हम क्वेश्चंस का विश्लेषण करें, एनालिसिस करें और समझने का प्रयास करें कि UP TET में पर्यावरणीय अध्ययन से जो सवाल पूछे जाते हैं उनकी प्रकृति क्या है और उन्हें हम हल कैसे करें और कौन-कौन से ऐसे टॉपिक हैं जिसको हम बहुत ध्यान से पढ़ें ताकि हम परीक्षा में सहज महसूस करें। दोस्तों, आज मैं एक टॉपिक इन्वायरमेंट इकोलॉजी में ही एक नए टॉपिक से कुछ सवाल अलग से पढ़ाऊंगा, आपको एनालिसिस करूंगा, जो कि आपका जैव विविधता से संबंधित है। जैव विविधता एवं पर्यावरण संरक्षण एक टॉपिक है अलग से, तो उस टॉपिक से जो सवाल पिछले सालों में पूछे गए हैं हम आज उनको देखेंगे, उनका विश्लेषण करेंगे। तो हम क्या आज, आज क्या देखने वाले हैं? आज हम देखेंगे जैव विविधता, जैव विविधता और पर्यावरण संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण। जैव विविधता को बायोडायवर्सिटी कहते हैं। जैव विविधता को हम क्या कहते हैं? बायोडायवर्सिटी। तो जो बायोडायवर्सिटी है ये असल में है क्या? देखिए दोस्तों, किसी स्थान विशेष में जब जीवों की बहुलता, जीवों में चाहे वो जंतु हो चाहे वो पादप हो, जब उनकी बहुलता होती है जिससे जो है पारितंत्र संतुलित रहता है, यही जैव विविधता कहलाती है। अन-, अनेक अनेक किस्म की प्रजातियां हो वहाँ पर, अनेक जंतु जीवों का जो है वहाँ आवास हो, एक दूसरे से आवास भोजन वो बांटते हो, तो ये क्या करता है? ये जैव विविधता को बढ़ाता है। हमने पिछले सवालों में देखा था कि जैव विविधता सबसे ज़्यादा उसका संकेंद्रण कहाँ पर है, तो आपने देखा था कि उष्णकटिबंधीय जो प्रदेश है जहाँ पर बरसात ज़्यादा होती है और तापमान भी सबसे ज़्यादा होता है, वहाँ पर जैव विविधता की सबसे ज़्यादा संभावना होती है। तो दोस्तों ये चीज़ आप जान लीजिएगा, जैव विविधता समृद्ध होने के लिए आवश्यक है कि तापमान बहुत अधिक हो और आर्द्रता भी अधिक हो, मतलब बरसात भी बहुत ज़्यादा होगी और तापमान भी बहुत ज़्यादा होगा। तो जो उष्णकटिबंधीय एरिया है आपका, जैसे आप नक्शे में आप देखेंगे आपकी पृथ्वी है, तो पृथ्वी पे जो ये विषुवत रेखा है, ये जो जीरो डिग्री पे आपकी विषुवत रेखा है, इसके जो आसपास का क्षेत्र होता है ये पूरा उष्णकटिबंधीय क्षेत्र होता है और यहाँ पर जैव विविधता सबसे अधिक पाई जाती है। ये बात आप ध्यान रखिएगा। यहाँ का मौसम भी काफ़ी आर्द्र होता है और बरसात बहुत ज़्यादा होती है। तो जैव विविधता और पर्यावरण संरक्षण से संबंधित सवालों को हम आज हल करने वाले हैं। तो हम देखते हैं दोस्तों, हम आपके सामने पहला सवाल लेकर आ रहे हैं जो कि आपका रेड डाटा बुक से संबंधित है, पर्यावरण संरक्षण से संबंधित ये सवाल है। अभी मैंने बताया एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन जो है, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के लिए बहुत सारे प्रयास किए गए, चाहे वो सरकारी स्तर पर, चाहे वो सामाजिक निजी संस्थाओं द्वारा प्रयास किया गया, एनजीओ ने इसके बारे में बहुत प्रयास किया, और व्यक्तिगत स्तर पर भी बहुत सारे लोगों ने पर्यावरण संरक्षण के लिए काम किया है, चाहे वो सुंदरलाल बहुगुणा हो, चाहे चंडी प्रसाद भट्ट हो। आप इनको आगे पढ़ेंगे देखेंगे, इन सारे लोगों ने व्यक्तिगत स्तर पर भी पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रयास किया। तो कहीं ना कहीं जो पर्यावरण संरक्षण है इस पर विश्व स्तर पर भी प्रयास किए गए हैं। यही सवाल में पूछा है, एक पुस्तक का नाम है ये, ये पुस्तक है आपकी रेड डाटा बुक। ये पुस्तक कौन सी है? Red data book. अब रेड डाटा बुक है क्या, सबसे पहले हम इसको जानेंगे। देखिए, रेड डाटा बुक संबंधित है विलुप्त होते जीव जंतुओं की प्रजातियों से, ठीक है। जो भी विश्व में संकटापन्न जीव हैं, जंतु हैं, उनकी प्रजातियां हैं, उनका रिकॉर्ड इस रेड डाटा बुक में रखा जाता है और आईयूसीएन इसको जारी करता है। आईयूसीएन क्या है, हम एक बार देखेंगे कि आईयूसीएन क्या है, हमें जानने का प्रयास करेंगे। ये महत्वपूर्ण संस्था है, इसलिए इसको जानना आपके लिए आवश्यक है। आईयूसीएन का फुल फॉर्म होता है international, international union for conservation of nature. मतलब एक संघ है ये, ये एक यूनियन है, ये अंतर्राष्ट्रीय संघ है। किसके लिए? कंजर्वेशन ऑफ नेचर, मतलब प्रकृति के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ ही आईयूसीएन है। ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या करता है, जो भी जीव है उनके संरक्षण के लिए ये प्रयास करता है। रेड डाटा बुक जो है यही जारी करता है। तो रेड डाटा बुक में संकटापन्न जीवों का रिकॉर्ड रखा जाता है और सब अलग-अलग रखा जाता है। जैसे पौधों की प्रजातियों का रिकॉर्ड अलग है, जंतुओं की प्रजातियों का रिकॉर्ड अलग है, तो ऐसे सब अलग-अलग व्यवस्थित रूप में रखा जाता है। रेड डाटा बुक हम अगले कुछ सवालों में देखेंगे, उसके बारे में विस्तृत देखेंगे कि उसमें अलग-अलग सूची बनाई गई है, ठीक है। अभी हम फिलहाल अपने सवाल पे आते हैं। आपने थोड़ा सा समझ ही लिया। नदियों में क्या प्रदूषण से संबंधित है? बिल्कुल नहीं। घटता भूगर्भ जल स्तर? बिल्कुल नहीं। अब चूंकि मैं समझा ही चुका हूं तो आप इसका जवाब आसानी से दे पाएंगे कि जो विलुप्त के करीब जीव हैं, चाहे वो पौधे हों चाहे जंतु हों, उन्हीं के विषय में रिकॉर्ड रखने का काम रेड डाटा बुक करती है, जो कि आईयूसीएन जारी करता है। अब ये सवाल का उत्तर क्लियर हो गया।
अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा अगला जो प्रश्न है वो एक पक्षी से संबंधित है, पेलिकन पक्षी से। पेलिकन पक्षी जो है कहाँ प्रजनन करते हैं, इसके बारे में पूछा है कि ये प्रजनन कहाँ करते हैं। अब देखिए ये जो जगह दी गई है सारी, नेलापट्टू है, कुंथन कुलम है, कोक्कारे बेलूर है, ये कर्नाटक, तमिलनाडु, ये साउथ के जो भी स्टेट्स हैं वहीं ये सारे स्थान हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये बता पूछा है, थोड़ा कठिन सवाल है, ये चीज़ जान लीजिएगा कि जब आप जो है पर्यावरण पारिस्थितिकी पढ़ेंगे तो जो भी महत्वपूर्ण जीव हों, जैसे पांडा है, जैसे सारस है, पेलिकन पक्षी है, आपका गैंडा है, इनका जो प्राकृतिक स्थान है, इनका प्रजनन करने का स्थान है, ये चीज़ों को आपको ध्यान से देखना होगा। गैंडा है, भारत वन्य गधा है, इनके बारे में आपको जानना होगा, ठीक है। गोल्डन जो आपका पूंछ वाला, जो सुनहली पूंछ वाला लंगूर है, या आप देखते हैं बहुत सारे ऐसे किस्म के पक्षी पाए जाते हैं लंबी चोंच वाले, इस तरह की जो विशिष्ट विशेषताओं से भरे जो जीव हैं उनके बारे में ये पूछा जाता है कि ये कहाँ इनका प्रजनन स्थल है, ये प्राकृतिक रूप से कहाँ निवास करते हैं, ये सब पूछा जाता है। तो इनके बारे में आप जानकारी प्राप्त करिएगा जहाँ से भी आप पढ़िएगा। तो ये चीज़ देखिए, ये जो सारे स्थल हैं, ये सारे स्थल जो है कहाँ है, दक्षिण भारतीय राज्यों में है। और इसमें हमारा सही विकल्प क्या होगा, उपयुक्त सभी। ये जो पेलिकन पक्षी है ये इन जगहों पर क्या करते हैं, प्रजनन करते हैं। तो हमारा उत्तर क्या हो गया, उपयुक्त सभी। ये सवाल का विश्लेषण करने से हमें ये समझ में आया कि जो महत्वपूर्ण पक्षी या जीव जंतु हैं उनके बारे में हमें जानकारी अवश्य रखनी चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है विश्व पर्यावरण दिवस से। ये महत्वपूर्ण सवाल है, पर्यावरण से ही संबंधित सवाल है। दिवस ही पूछ लिया गया है कि इसका कौन सा दिवस है जो इसी के लिए समर्पित है। देखिए इसका उत्तर है पांच जून, ठीक है। तथ्यात्मक सवाल है तो बहुत ज्यादा इसमें विश्लेषण की आवश्यकता नहीं है। पांच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, हर पांच जून को मनाया जाता है। इसमें दो तीन बातें आपको ध्यान रखनी है। सबसे पहली बात, मेजबान देश आपको याद रखना है। हर साल जब मनाया जाता है, पहली चीज तो यही जान लीजिए कि पांच जून जो है विश्व पर्यावरण दिवस के लिए निश्चित किया गया है। और दो बातें और आपको महत्वपूर्ण है ध्यान देना। एक, मेजबान देश, मतलब जैसे 2020 बीता है, 21 का जो 5 जून अभी आया नहीं है, तो 2020 का जो 5 जून का पर्यावरण दिवस था उसका मेजबान देश कौन था, ये आपके लिए जानना जरूरी है। और दूसरा थीम, मतलब उसका एक स्लोगन होता है, थीम होती है, वो इस साल क्या था। ये दो तीन चीजें आपको याद रखनी है। तो आप याद रखिएगा 2020 का जो 2020 का जो मनाया गया इस बार पर्यावरण दिवस, उसकी थीम क्या थी, प्रकृति के लिए समय, प्रकृति के लिए समय।
समय। और इसका जो मेजबान देश था वो कौन सा था? मेजबान देश था कोलंबिया। कोलंबिया, कोलंबिया इसका मेजबान देश था। और केंद्रीय विषय क्या था इसका? केंद्रीय विषय वस्तु क्या थी इसकी? प्रकृति के लिए समय। तो ये दो चीजें आपको ध्यान रखनी है। करंट का सवाल आपके लिए अच्छा सा बन गया और पर्यावरण में तो ये सवाल पूछा ही जा सकता है। तो ये जो है बहुत अच्छा सवाल था, इसको आप ध्यान से समझिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए एक स्लाइड है, इसमें हो सकता है ठीक से आपको क्लियर ना दिख पा रहा हो, तो कहीं ना कहीं जब मैं नोट्स बनाऊंगा तो मैं आपको पीडीएफ में, जब आप क्लास ज्वाइन कर लेंगे तो मैं आपको एक सीक्वेंस में पीडीएफ बनाऊंगा, उसमें सारी जो तथ्यात्मक जानकारी है महत्वपूर्ण विभिन्न स्रोतों से इकट्ठा की गई और आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, वो मैं तैयार करके आपको प्रोवाइड कराऊंगा। इसमें जैसे देखिए विश्व, आप ये देख पा रहे होंगे, आप ये देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये आपके सामने है, जैसे विश्व आर्द्र भूमि संरक्षण दिवस, अगर आप नहीं देख पा रहे होंगे तो सुनने का प्रयास करें। विश्व आर्द्र भूमि संरक्षण दिवस, जो आर्द्र भूमि होती है, दलदली भूमि होती है, उसके लिए ईरान में 1971 में रामसर, रामसर सम्मेलन हुआ था। ये आर्द्र भूमि या दलदली भूमि के संरक्षण से संबंधित है। अच्छा, दलदली भूमि या आर्द्र भूमि का संरक्षण किस लिए आवश्यक है? क्योंकि वहाँ जैव विविधता बहुत ज़्यादा होती है, तापमान होता है, दलदल तो होता है, तो उसमें बहुत सारे जीव जंतुओं का निवास स्थान होता है, चाहे पादप हो चाहे वो जीव जंतु हो, सूक्ष्म जीव हो, ढेर सारे। तो ये जो है 2 फरवरी 1971 को ये सम्मेलन हुआ था, ईरान के रामसहर रामसर शहर में हुआ था, इसलिए इसको रामसर सम्मेलन भी कहा जाता है। इसके लिए कौन सा दिन निश्चित है? 2 फरवरी। तो ये आपके लिए याद रखने की चीज है। अब जैसे विश्व वन्य जीव दिवस, विश्व वन्य जीव दिवस के लिए कौन सा दिन नियत है? 21 मार्च। अब यहाँ आप देखेंगे बहुत सारे ऐसे जीव हैं, जैसे बहुत सारे ऐसे दिवस हैं। विश्व बाघ दिवस है, विश्व बाघ दिवस के लिए 29 जुलाई निश्चित रखा गया है। ऐसे बहुत सारे महत्वपूर्ण दिवस हैं जो आपके लिए जानना आवश्यक है, तो मैं पीडीएफ में आपको प्रोवाइड करा दूंगा, तो ये आपके लिए याद करना आवश्यक है। जो बहुत महत्वपूर्ण है, सारे तो नहीं, लेकिन जो महत्वपूर्ण है उनको आपको मेमोराइज करना पड़ेगा। तो आगे बढ़ते हैं अगली स्लाइड में, सवाल देखते हैं। एक मार्क से संबंधित सवाल है, महत्वपूर्ण है। एक मार्क, एक मार्क है क्या? एक मार्क देखिए दोस्तों, एक तरह से गुणवत्ता का मानक है, क्वालिटी का स्टैंडर्ड है ये, लेकिन संबंधित किस चीज से है? यहां पर हमारे उत्तर में आप देख पा रहे होंगे, पहला है गुणवत्ता, दूसरा है पैकेजिंग, तीसरा है संसाधन या रिसोर्सेज, और चौथा है उत्पादन या प्रोडक्शन से। तो इसमें कौन सा विकल्प हमारा सही है?
एगमार्क का शब्द का मतलब किस चीज़ से है, एगमार्क शब्द का संबंध किस विकल्प से है? तो यहाँ जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि गुणवत्ता से संबंधित है। मैंने बताया आपको किस चीज़ से संबंधित है, गुणवत्ता से संबंधित है या क्वालिटी से संबंधित है। अब किस चीज़ की क्वालिटी से संबंधित है, तो देखिए एगमार्क जो होता है, जो भी खाद्य पदार्थ होते हैं या कृषि उत्पाद होते हैं, उनकी गुणवत्ता के लिए एगमार्क का प्रयोग किया जाता है। अच्छा, ये जारी कौन करता है? जारी करता है भारतीय खाद्य मंत्रालय। तो भारतीय खाद्य मंत्रालय का ये काम होता है कि वो एगमार्क अगर किसी प्रोडक्ट पे जारी करता है या किसी उत्पाद पे जारी करता है तो उसकी गुणवत्ता सुनिश्चित मान ली जाती है कि इसकी क्वालिटी उत्तम होगी। जो भी विक्रेता होते हैं, अगर वो एगमार्क प्रमाणित चीजें रखते हैं अपने पास, तो इससे जो है वो तनाव मुक्त रहते हैं कि गुणवत्ता से संबंधित कोई समझौता नहीं है, और खरीदने वाले भी निश्चिंत रहते हैं कि अगर ये एगमार्क इस पे लगा हुआ है तो ये सुरक्षित है और इसको खरीदने में कोई शंका नहीं है। तो ये बात आप याद रखिएगा कि कृषि, कृषि या खाद्य उत्पादों के लिए, कृषि या खाद्य उत्पादों की जब बात होती है, इसकी गुणवत्ता के लिए एगमार्क शब्द का प्रयोग किया जाता है और भारतीय खाद्य मंत्रालय से जारी करता है। ये बात आप याद रखिएगा, हमेशा के लिए आपके लिए हो जाएगा। अब इसी में देखिए मैं आपको कुछ और मानक बता देता हूं, जैसे अगली स्लाइड में आपको दिखेगा ब्यूरो मानक। ये आपके सामने है ना ब्यूरो मानक, जैसे एक मार्क है वैसे ब्यूरो मानक भी क्या है, एक मानक है। किस चीज का? ये पर्यावरण प्रदूषण रोकने के लिए जो वाहन होते हैं उनमें जो पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए मानक सुनिश्चित किया जाता है, वही मानक क्या है, ब्यूरो मानक कहलाता है। एक मार्क तो आप जान ही चुके हैं कि ये कृषि खाद्य पदार्थ की शुद्धता का, गुणवत्ता का मानक है। ठीक है, तीसरी चीज आप परिचित होंगे अगर आपके घर में किसी ने सोने से के गहनों की खरीदारी की होगी या आपने ही अगर कुछ खरीदा होगा सोने के गहने की, चाहे वो चेन खरीदी हो, अंगूठी खरीदी हो या कोई और जो है आभूषण खरीदा हो, तो आप दुकान पे गए होंगे तो आपको ये शब्द जो है जरूर सुनाई पड़ा होगा, हालमार्क। ये शब्द सोने की गुणवत्ता से संबंधित है। अगर सोने की गुणवत्ता मापनी है तो उसके लिए मानक है हाल मार्क। अब चौथा जो है इको मार्क है। इको शब्द से ही आप समझ पा रहे होंगे कि इकोलॉजी से रिलेटेड है, कहीं ना कहीं पर्यावरण से रिलेटेड है। तो पर्यावरण अनुकूलित जो उत्पाद होते हैं उन पे इको मार्क लगाया जाता है। मतलब ऐसे उत्पाद जिनको बनाने में, जिनके संरक्षण में पर्यावरण को कोई क्षति नहीं पहुंचाई गई या पर्यावरण संरक्षण का ध्यान रखा गया, उनको इको मार्क का दर्जा दिया जाता है ताकि वो जो है पर्यावरण हितैषी हैं। आप उनका बेहिचक इस्तेमाल करते हैं बिना ये सोचे कि आप पर्यावरण को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो ये चार मानक आपके लिए महत्वपूर्ण है। ब्यूरो मानक पर्यावरण प्रदूषण के लिए जो वाहनों से संबंधित है, वाहनों पर लगाया जाता है। एक मार्क जो होता है वो कृषि और खाद्य उत्पाद की गुणवत्ता से संबंधित, जो भारतीय खाद्य मंत्रालय द्वारा लगाया जाता है। हाल मार्क किससे है? सोने से संबंधित है, उसकी गुणवत्ता से संबंधित है। और इको मार्क क्या है? पर्यावरणीय अनुकूलन उत्पादों पर जो है ये लगाया जाता है। तो ये चार जो है आपको मार्क याद रखने हैं, महत्वपूर्ण है, इसलिए मैं डिस्कस किया हूं आपसे। आइए दूसरा प्रश्न देखते हैं दोस्तों। यहाँ पर एक व्यक्तित्व की बात हो रही है, यहाँ पर एक व्यक्तित्व की बात हो रही है। ये व्यक्तित्व कौन सा है? एम एस स्वामीनाथन जी का है। एम एस स्वामीनाथन शब्द इन, इनके नाम से आप परिचित होंगे। ये भारत में हरित क्रांति के जनक इन्हीं को कहा जाता है। बहुत बड़ा योगदान है पर्यावरण संरक्षण की दिशा में इनका, और हरित क्रांति की दिशा में भी इनका बहुत बड़ा योगदान। जैसे नॉर्मन बोरलाग विश्व स्तर पर हरित क्रांति के जन्मदाता कहे जाते हैं, वैसे भारतीय स्तर पर इनका नाम लिया जाता है, ठीक है। और ये कृषि वैज्ञानिक थे, पद्मश्री पुरस्कार भी इनको प्राप्त हुआ। इनका जो सबसे महत्वपूर्ण कार्य था वो क्या था? एक तो हरित क्रांति के जनक, दूसरी चीज इन्होंने मैक्सिको से गेहूं के बीजों का आयात किया। वहां से इन्होंने मैक्सिको से गेहूं के बीज लाए और यहाँ पंजाब के जो घरेलू किस्म की घरेलू किस्म के बीज थे गेहूं के, उनके साथ इन्होंने क्रॉस किया। किस बीजों को? जो मैक्सिको से ये लेके आए थे। तो मैक्सिको के बीज और पंजाब के गेहूं के बीजों के बीजों के बीच जो है जो क्रॉस हुआ, उससे जो नई किस्म पैदा हुई गेहूं की, उसने काफी मात्रा में उत्पादन को बढ़ाया। यही इनकी सबसे बड़ी उपलब्धि थी, ठीक है। और बाकी तो हरित क्रांति में इनका बहुत बड़ा योगदान था। कृषि वैज्ञानिक थे, बहुत महत्वपूर्ण कृषि वैज्ञानिक थे। तो यहाँ पर जो प्रश्न है, अब प्रश्न हल करना आपके लिए महत्वपूर्ण, बहुत कठिन नहीं है। पत्रकार थे नहीं, पारिस्थितिकी वैज्ञानिक बिल्कुल नहीं थे, पक्षी वैज्ञानिक एक सलीम अली का नाम जो है, आप अगर नहीं सुने होंगे तो जान लीजिए, ये भी सवाल पूछ सकता है इसी सवाल में। सलीम अली, सलीम अली महत्वपूर्ण पक्षी विज्ञानी थे। अगर पक्षी विज्ञानी सवाल पूछे या सलीम अली का मिलान पूछे तो आप पक्षी वैज्ञानिक में सलीम अली का नाम लेंगे, ठीक है। कृषि वैज्ञानिक तो मैं बता ही चुका हूँ, कृषि से संबंधित जो है इनका बहुत बड़ा योगदान था, कृषि वैज्ञानिक थे ये। तो ये प्रश्न आपको समझ में आया। तो ये आप ध्यान रखिएगा कि कुछ ऐसे महत्वपूर्ण व्यक्तित्व हैं जिनका पर्यावरण संरक्षण की दिशा में योगदान रहा है, तो उन्हें आप जरूर जानें, चाहे वो चाहे वो राजेंद्र सिंह हो जलपुरुष, चाहे वो वृक्ष मित्र हो आपके सुंदरलाल बहुगुणा हो, गौरा देवी हो, चंडी प्रसाद भट्ट हो, जिनका भी कुछ न कुछ योगदान रहा है आपके पर्यावरण संरक्षण की दिशा में, उनको आप जरूर याद रखें और उनका महत्वपूर्ण कार्य क्या है ये भी जरूर याद रखें, ठीक है। तो ये आगे हम बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। व्यक्तित्व से संबंधित सवाल आपके लिए तैयार करना आवश्यक है। अब देखिए यहाँ संस्थान की बात हो रही है।
यहाँ बात हो रही है संस्थान की, wild life institute of India, इसको हम क्या कह सकते हैं? W I I. W I I क्या है? Wild life institute of India है, डब्ल्यू आई आई। ये कहाँ स्थित है ये पूछ रहा है, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है, वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट का मतलब क्या है हिंदी में? भारतीय वन्य जीव संस्थान, भारतीय वन्य जीव संस्थान। ये पूछ रहा है कि भारतीय वन्य जीव संस्थान, तो ये भारतीय वन्यजीव संस्थान स्थित कहाँ है ये पूछ रहा है। तथ्यात्मक सवाल है, देहरादून में है, ये आप याद रखिएगा। भारतीय वन्यजीव संस्थान क्या है, जो वन्य जीवों के संरक्षण के लिए काम करता है, ये देहरादून में स्थित है, ठीक है। अगला सवाल देख लेते हैं। कुछ ऐसे महत्वपूर्ण जो भी एब्रीविएशंस या शब्द संक्षेप हैं, इनके बारे में आपको जानना आवश्यक है। जैसे आप आई यू सी एन आपने देखा, आपको जानना आवश्यक है कि इसका फुल फॉर्म क्या होता है। W W F world wild life fund, विश्व वन्यजीव कोष, इसके बारे में आपको जानना आवश्यक है। ऐसे बहुत सारे जो मिलेंगे मैं बताता चलूंगा, जो भी शब्द संक्षेप है इनके बारे में आप महत्वपूर्ण जानकारी रखिए, क्योंकि ये सवाल सीधे पूछा जाता है कि आई यू सी एन का फुल फॉर्म क्या है या आई यू सी एन इनमें से किस चीज़ का सब विस्तार है, ठीक है। चार ऑप्शन दे देगा, उसमें आपको बताना होगा कि इसका फुल फॉर्म क्या है। जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ में है तो world wrestling, world wild life fund हो गया, ठीक है। वर्ल्ड रेसलिंग फेडरेशन भी होता है, कुश्ती के संदर्भ में भी इसका होता है, विश्व कुश्ती संघ। तो कहने का मतलब यह है कि अगर पारिस्थितिकी पर्यावरण के संदर्भ में पूछ रहा है तो आपको डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, विश्व वन्यजीव कोष बताना है। तो इसलिए आप ध्यान रखिएगा कि किसका शब्द संक्षेप प्रासंगिक कौन सा है। तो अब यहां पर उत्तर हो गया हमारा देहरादून। अगला प्रश्न देख लेते हैं। कुछ महत्वपूर्ण जो संस्थान हैं जो जुड़े हुए हैं किस चीज से, जो पर्यावरण से जुड़े हुए हैं या किसी तकनीकी अनुसंधान से जुड़े हुए हैं, उनके बारे में जानकारी आपको रखनी होगी, आपको याद करना होगा। ये भी मैं आपको मैटर में दे दूंगा, आपको पीडीएफ फॉर्म में दे दूंगा, जो कि आपके सामने दिख रहा होगा। हो सकता है क्लियर ना दिख रहा हो, लेकिन ये मैं पीडीएफ में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। जब आप जो है क्लास कर लेंगे उसके बाद मैं इनका पूरा पीडीएफ कंप्लीट नोट्स के रूप में आपको उपलब्ध करा दूंगा। अब देखिए, जैसे भारतीय वन्यजीव संस्थान है पहला, ये हो चुका है, देहरादून में है। ऐसे इसमें वन्य अनुसंधान संस्थान है, जीबी पंत हिमालय पर्यावरण व विकास संस्थान है, बहुत सारे महत्वपूर्ण संस्थान है इसमें। सारे तो नहीं महत्वपूर्ण है, लेकिन जो महत्वपूर्ण है आप उनको जो है याद कर सकते हैं। मैं बता भी दूंगा, और जो प्रीवियस ईयर्स के सवाल पूछे गए हैं उनसे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन संस्थान हमारे लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए, ये भी जो है देखिए मैंने अभी बताया आपके सामने तुरंत आ गया कि शब्द संक्षेप से सीधा सवाल पूछता है, जो महत्वपूर्ण संस्थान है या शब्द संक्षेप है जो संस्थान से संबंधित है या किसी और चीज से संबंधित, तो पूछता जरूर है। अब यहाँ डब्ल्यू डब्ल्यू एफ आप देख रहे हैं, मैं अभी बता चुका हूँ, इसलिए समय ज़्यादा इसमें लगाने की जरूरत नहीं है। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, देखिए वर्ल्ड वाइड फंड है, कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है लेकिन ये नहीं होगा। वर्ल्ड वार फंड, वार के लिए फंड नहीं बनाया गया, वॉच फंड ये भी नहीं होगा। ये आपका सही उत्तर सी होगा, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, जिसका हिंदी में मतलब होता है विश्व वन्य जीव कोष। चलिए इसकी थोड़ी सी बैकग्राउंड हम बता देते हैं आपको, विश्व वन्य जीव कोष की बैकग्राउंड जान लीजिए। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड या विश्व वन्य जीव कोष जो है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, ये है विश्व वन्य जीव कोष। तो चूँकि कोष आपको दिख रहा होगा तो कोष से आप समझ पा रहे होंगे कि एक तरह का फंड है, ऐसा इंस्टीट्यूट या संस्थान है जो कि फंड से संबंधित है। हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। और चूँकि वन्य जीव की बात हो रही है तो विश्व की बात हो रही है, तो ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वन्य जीवों की देखभाल के लिए या उनकी सुरक्षा के लिए जो भी कार्य होते हैं उनके आधार पर जो है ये अनेक देशों को जो भी इसके दिशा में लगे हुए हैं उनको वित्तीय सहायता उपलब्ध कराता है। तो वित्तीय सहायता उपलब्ध कराने का कार्य वन्यजीव कोष का है। ये आईयूसीएन आप पढ़ चुके हैं, चूंकि आईयूसीएन एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो वन्य जीवों के लिए, प्रकृति के लिए जो है संरक्षण का काम करती है। अब देखिए आईयूसीएन का एक सहयोगी संगठन ये है, ठीक है, इसका एक सहयोगी संगठन है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई थी। किसकी स्थापना? विश्व वन्यजीव कोष की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बासठ में, 1962 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ है? ग्लैंड। जो महत्वपूर्ण संस्थान है, जो भी महत्वपूर्ण संस्थान है उनके बारे में आपको ये याद रखना है कि उनकी स्थापना कब हुई थी, उनका प्रमुख कार्य क्या है, किस चीज के लिए समर्पित है और उनका मुख्यालय कहाँ है। ठीक है, दो तीन बातें ऐसी हैं जो जिससे संबंधित प्रश्न आपके सामने पूछा जाएगा। ठीक है, तो ये बात आप याद रखिएगा। ग्लैंड शहर में जो कि स्विट्जरलैंड में है, इसका मुख्यालय है। 1962 या उन्नीस सौ बासठ में इसकी स्थापना हुई। किसके सहयोगी संगठन के रूप में? आईयूसीएन के सहयोगी संगठन के रूप में। और यह किस चीज से संबंधित है? विश्व स्तर पर जो वन्यजीवों की देखभाल के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए प्रयास किए जाते हैं विभिन्न देशों द्वारा, उसकी गुणवत्ता को सुनिश्चित करता है और उनको वित्तीय सहायता प्रदान करता है। तो ये इसका महत्वपूर्ण कार्य है। तो ये आपने देखा, इस तरह जो भी महत्वपूर्ण संस्थान हैं उनको आपको मैं पढ़ाऊंगा और उनको तैयार करवाऊंगा, नोट्स में उनको मैं दे भी दूंगा आपको। अब देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न जो हमारे सामने है वो ये देखिए, विभिन्न संगठन है, ये मैं आपको नोट्स में दे ही दूँगा, आप यहाँ सुन लीजिए। यूनेप है, जैसे यूनेप बहुत महत्वपूर्ण है, इसकी स्थापना 1972 में हुई थी। आईयूसीएन है जो बहुत महत्वपूर्ण है, 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। आईयूसीएन का ही सहयोगी संगठन अभी मैं बता रहा था, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ था। तो ये 1948 या 1948 में आईयूसीएन की स्थापना हुई। अब आप देख ही रहे हैं यहाँ संकटग्रस्त जीव जंतुओं और पादपों से संबंधित रेड डाटा बुक ये जारी करने का आईयूसीएन काम करता है, कंजर्वेशन का इसका काम ही है, ठीक है। मार्गस स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। ऐसे ये डब्ल्यू डब्ल्यू एफ आपने देख लिया और कुछ प्रोटोकॉल हैं, ठीक है। ये महत्वपूर्ण है आपके लिए, आईयूसीएन महत्वपूर्ण है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ महत्वपूर्ण है, यूनेप महत्वपूर्ण है। यूनेप क्या है? ये संयुक्त राष्ट्र का पर्यावरण कार्यक्रम है, ठीक है, यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम। इसकी स्थापना 1972 में, मुख्यालय नैरोबी में है जो कीनिया में है। और ये करता क्या है? जो यूएनओ या संयुक्त राष्ट्र जो है पर्यावरण संबंधी गतिविधियां करता है उसका ये नियंत्रण करता है। मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ आपको पता ही होगा, तो उसकी जो पर्यावरण संबंधी गतिविधियां होती हैं उसका नियंत्रण ये यूनेप करता है। यूएनओ की पर्यावरण संबंधी गतिविधियों का नियंत्रण यूनेप करता है। और ये एक पुरस्कार है ग्लोबल 500, ये इसी यूनेप संस्थान द्वारा दिया जाता है। तो ये आपके लिए आवश्यक है जानना, मैं नोट्स में आपको सब कुछ दे दूंगा, आप आगे देखिए। अगला जो सवाल है आपके सामने पांडा से संबंधित है। पांडा, पांडा भालू कुल का जीव है, भालू कुल का जीव है, बहुत क्यूट सा होता है पांडा। और ये चाइना देश का जो है राष्ट्रीय पशु भी है। ध्यान दीजिएगा, दैत्याकार इसलिए कि इसका जो बड़े साइज का जो पांडा होता है उसकी बात हो रही है। ये कहाँ पाया जाता है? देखिए पांडा छोटा भी होता है, बड़ा भी होता है। तिब्बत के जंगलों में, हिमालय पर्वतों के निचली ढालों में भी पाया जाता है। चाइना में तो ये बहुतायत पाया जाता है बांस के जंगलों पर। तो देखिए दैत्याकार पांडा मतलब विशालकाय पांडा, जाइंट पांडा जिसको कहते हैं, तो ये कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है आपका चीन में। चूंकि राष्ट्रीय पशु आपको अगर मालूम होगा तो भी आप इसका तार्किक रूप से जवाब दे पाएंगे कि ये चाइना में पाया जाता है, ठीक है। ज्वाइंट जाइंट पांडा भारत में नहीं पाया जाता। और ये पाया कहाँ जाता है? बड़ा वाला जो पांडा होता है ये चाइना में, वहां का राष्ट्रीय पशु से घोषित किया गया है। बहुत प्यारा सा जीव होता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, महत्वपूर्ण जो भी जीव हैं मैंने पहले ही बताया उनके बारे में आपको जानकारी रखनी है। बहुत सारे नहीं हैं, कुछ ही ऐसे जीव हैं जैसे गोल्डन आपका जो है रहता है, सुनहला लंगूर हो, सुनहला जो सिंह की वो होती है, सुनहला सिंह होता है, इसका जो है एक होता है बंदर पाया जाता है, जैसे उसकी जो है लायन टेल्ड वो होती है, पूंछ होती है, तो जैसे शेर की पूंछ होती है झब्बेदार, उसी तरह जो है उस लंगूर की पूंछ होती है, वो भी महत्वपूर्ण जीव होता है। आप कछुओं के बारे में जानते हो, ऑलिव रिडले कछुए होते हैं, ये भारत में ही पाए जाते हैं, तो ये भी महत्वपूर्ण है। एक सींग वाला गैंडा असम में पाया जाता है, काजीरंगा में, ये भी महत्वपूर्ण है। ऐसे कुछ जीव ऐसे हैं जिनके बारे में आपको जानकारी रखना आवश्यक है, ठीक है, आप उनको अच्छे से तैयार करें, इसमें इंटरनेट की भी आप मदद ले सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो प्रश्न है, संकटग्रस्त जंतु की बात हो रही है। संकटग्रस्त, हाँ ये सवाल हो चुका है दोस्तों, एक मिनट, ये सवाल हो चुका है आपके सामने। अच्छा, इसमें बताया नहीं मैंने, ये मैंने ये नहीं बताया कि ये यहाँ पर चूंकि मैं पांडा पे मैंने फोकस किया, तो यहाँ आप एक चीज़ देखिएगा, यहाँ एक चीज़ ये देखिएगा कि पांडा पे मैंने फोकस किया, चाइना इसका जवाब होगा क्योंकि वहीं ये पाया जाता है। ये दैत्याकार पांडा, अब संकटग्रस्त जंतु भी है, इस पे जो है संकट मंडरा रहा है, इनकी संख्या बहुत कम बची है और ये बहुत वल्नरेबल जो है जीव हैं, ये संकटग्रस्त हैं, ठीक है, तो इनको रेड डाटा बुक में भी शामिल किया गया है, ये बताना था। चलिए अगला देख लेते हैं प्रश्न। अगला प्रश्न जो आपके सामने है दोस्तों वो है जैव विविधता से संबंधित। देखिए, निम्नलिखित में से किसमें सर्वाधिक, ये प्रश्न जो है कहीं ना कहीं हो चुका है दो तीन सीरीज में। एक सवाल ये था कि सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है। मैं इसका बता चुका हूँ कॉन्सेप्ट कि जैव विविधता सबसे ज़्यादा कहाँ पाई जाएगी, जहाँ तापमान बहुत उच्च होगा और आर्द्रता होगी, दोनों चीज़ें होंगी, मतलब बरसात बहुत ज़्यादा होगी, आर्द्रता बहुत ज़्यादा होगी और तापमान भी इसी तरह उच्च होगा, तो वहाँ जैव विविधता के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो आप ये देखिए, शीतोष्ण पर्णपाती वन वायु, शीतोष्ण है तो जाहिर सी बात है तापमान उच्च नहीं है, शीत और उष्णता का मिश्रण है। उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वर्षावन, देखिए वर्षा हो रही है, उष्ण कटिबंधीय वही क्षेत्र जो मैंने आपको बताया कि ये आप ग्लोब देख रहे हैं पृथ्वी का, ये बीच वाली जो विषुवत रेखा है इसी के आसपास का जो क्षेत्र है ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र आता है। यहाँ सबसे अधिक तापमान भी होता है और बरसात भी सबसे अधिक होती है। तो यहाँ ब्राजील के जंगल में पृथ्वी के फेफड़े कहे जाते हो, इतना विशाल जंगल है, वहाँ बहुत बड़े बड़े वृक्ष पाए जाते हैं, इतना घने वृक्षों का जाल वहाँ फैला है कि सूरज की किरणें भी पृथ्वी तक नहीं पहुँच पाती। तो वहाँ पर जैव विविधता बहुत ज़्यादा, बहुत किस्म के जो है मेढक, मच्छर और बहुत सारी प्रजातियाँ पाई जाती हैं। मूवीज़ में आपने देखा होगा जो अमेजन के जंगल वगैरह हैं, जो भी सीन दिखती है वो वही उष्णकटिबंधीय वर्षावन ही है, वहाँ पर अमेजन के जंगलों की ही वो सीन होती है। तो ये आप ध्यान दीजिएगा, ये सबसे ज़्यादा जैव विविधता से संपन्न क्षेत्र है। शीतोष्ण घास प्रदेश भी नहीं होगा और सवाना भी, सवाना घास के मैदान है, लेकिन ये सर्वाधिक नहीं है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न जो आपके सामने है वो चिपको आंदोलन से संबंधित है। चिपको आंदोलन एक आंदोलन है जो पर्यावरण संरक्षण की दिशा में चलाया गया दोस्तों।
पर्यावरण संरक्षण से संबंधित बहुत सारे आंदोलन चलाए गए और मैं बिल्कुल आपसे कहूँगा कि आप उनको अच्छे से तैयार करें, चाहे वो मैत्री आंदोलन हो, चाहे वो चिपको आंदोलन हो, इसको बहुत अच्छे से तैयार करें। इनसे सवाल लगभग लगभग हर वर्ष या जो है अल्टरनेट पूछा जाता है और नहीं भी पूछा जाए तो आपके लिए जानना आवश्यक है कब पूछ लिया जाए या किसी अलग संदर्भ में पूछ लिया जाए, कहा नहीं जा सकता। जैसे यहाँ चिपको आंदोलन की बात हो रही है तो चिपको आंदोलन जो आप देख रहे हैं, इसके प्रणेता पूछ रहा है कि इसके प्रणेता कौन थे। आपके पास चार विकल्प हैं। अब देखिए मदर टेरेसा एक नाम दिखा सी वाले विकल्प में। मदर टेरेसा आप जानते हैं कि वो सामाजिक एक कार्यकर्ता थी, शांतिदूत थी। इन्होंने जो है सामाजिक रूप से मिशनरी भाव से बहुत सारे लोगों की सेवा की और एक संत कही जाती हैं। ठीक है, भारत में इनकी बहुत बड़ी रुचि थी और इन्होंने बहुत सारे काम किए। मदर टेरेसा के नाम से हम बहुत अच्छे से परिचित हैं। महात्मा गांधी जी का नाम भी आपके लिए जो है अनजान नहीं है। आप अच्छे से जानते हैं कि राष्ट्रीय आंदोलन में हमारे देश को आज़ादी दिलाने में इनका कितना बड़ा योगदान था। अहिंसा और सत्य का इनका सिद्धांत था। तो जाहिर सी बात है ये कहीं ना कहीं चिपको आंदोलन से रिलेटेड है या नहीं है, ये तो आपको जब जानकारी होगी तभी पता होगा, लेकिन <coughs> बाकी इनके बारे में जानकारी होगी आपको कि ये बहुत बड़े एक तरह से कह सकते हैं कि सामाजिक नेता थे, या कह सकते हैं एक बहुत बड़े समा हमारे राष्ट्रीय आंदोलन के महत्वपूर्ण व्यक्तित्व थे। तो ये आप समझ पा रहे होंगे। सुंदरलाल बहुगुणा है और हेमवंती नंदन बहुगुणा है। अब आपको ये जानना जरूरी है कि इसमें कौन सा विकल्प ऐसा है जो चिपको आंदोलन से जुड़ा हुआ है। तो सबसे पहले मैं आपको चिपको आंदोलन की पृष्ठभूमि बता दूं। चिपको आंदोलन की पृष्ठभूमि आप देख लीजिए। चिपको आंदोलन बहुत अच्छे से समझिएगा इसको। चिपको आंदोलन, तो चिपको आंदोलन सबसे ही पता चलता है कि ये कुछ चिपकने से संबंधित है। देखिए ये बात है 1973-74 की, 1973-74 की बात है। उत्तराखंड का, उत्तराखंड का चमोली जिला, उत्तराखंड का कौन जिला था? चमोली। और यहां पर स्थान कौन सा था? गोपेश्वर। चमोली जिले का गोपेश्वर स्थान है। यहां पर क्या होता है, सरकार ने ठेका दे दिया किसी प्राइवेट कंपनी को दो हजार ढाई हजार वृक्षों को काटने का, बिजनेस के लिए जो है, जो भी अपना व्यापार के लिए ये ठेका दिया गया। तो कहीं ना कहीं जो है ये प्रकृति के लिए तो नुकसानदायक था। जब उन लोगों ने वृक्षों को काटने का प्रयास किया तो वहाँ की जो महिलाएं थी उन्होंने बहुत बड़ी संख्या में भाग लिया, कुछ पुरुष भी थे। गौरा देवी एक नाम आता है इसमें, गौरा देवी का।
गौरा देवी। गौरा देवी ने क्या किया? महिलाओं का नेतृत्व किया और गौरा देवी के नेतृत्व में ढेर सारी महिलाओं ने बहुत भारी संख्या में इस आंदोलन का नेतृत्व किया। इसी आंदोलन में कुछ और नाम है जो बहुत महत्वपूर्ण है, चाहे वो सुंदरलाल बहुगुणा जी जो उस विकल्प में दिए गए हैं, बी वाला जो ऑप्शन आपके सामने था सुंदरलाल बहुगुणा, वो इस आंदोलन के प्रणेता थे, बहुत महत्वपूर्ण उनका जो है योगदान है इसमें। और इनके अलावा चंडी प्रसाद भट्ट का भी नाम आता है। जैसे अगर चंडी प्रसाद भट्ट भी विकल्प में हो और दो को पूछ रहा हो, मिल, मिलाना हो, ऐसा मेल करना हो कि दो इसमें से हो सकते हैं, तो आप चंडी प्रसाद भट्ट का नाम याद रखेंगे, आप सुंदरलाल बहुगुणा का नाम याद रखेंगे और गौरा देवी का नाम याद रखेंगे। इनका चिपको आंदोलन में बहुत बड़ा योगदान है। तो ये आप पूरी बैकग्राउंड आप समझ गए। इसमें वृक्षों से चिपक के ये लोग खड़े हो जाते थे, जिससे वृक्ष की सुरक्षा होती थी। अंत में ये आंदोलन सफल हुआ और सरकार ने वो ठेका रद्द कर दिया। तो इसलिए बहुत महत्वपूर्ण आंदोलन, बहुत चर्चित आंदोलन हुआ। फिर इसी की प्रेरणा लेके जो है दक्षिण में भी आंदोलन हुआ और जगह भी आंदोलन हुआ। तो ये आंदोलन आपको जरूर याद होना चाहिए, ठीक है, ये आप कभी मत भूलिएगा। अब देखिए, अब यहाँ पर हम विकल्प में आते हैं। यहाँ पर हमारे पास जो बी वाला विकल्प है वो सही है, सुंदरलाल बहुगुणा। टिहरी बांध आंदोलन, टिहरी बांध आंदोलन जो था वो भी इन्होंने ही इसका शुभारंभ किया था, सुंदरलाल बहुगुणा जी ने। टिहरी बांध आंदोलन का अगर सवाल पूछे तो उसमें भी विकल्प आप किसको लगाएंगे? सुंदरलाल बहुगुणा को। और इनको वृक्ष मित्र भी कहा जाता है, वृक्ष मित्र भी इनको कहा जाता है। अगर वृक्ष मित्र से संबंधित सवाल आए कि किसको इनमें से वृक्ष मित्र की संज्ञा दी गई है, तो आप सुंदरलाल बहुगुणा को बताएंगे। तो तीन तरह का जो है आपके पास तथ्य तैयार हो गया कि यह टिहरी आंदोलन के जनक हैं, इनका योगदान है जो है चिपको आंदोलन में, और वृक्ष मित्र की संज्ञा इन्हें दी जाती है सुंदरलाल बहुगुणा को। तो ये आपने देखा, आंदोलनों की जो है जानकारी आपके पास जरूर होनी चाहिए, जो भी पर्यावरण संरक्षण की दिशा में किए गए, किसके द्वारा किए गए, कब किए गए, कहाँ किए गए और उसमें उपलब्धि क्या हुई, मतलब क्या उसके उसके परिणाम हुए। ये दो तीन बातें आपको कुछ महत्वपूर्ण आंदोलन के बारे में जानकारी रखनी होगी। मैं इसकी भी आपको जो है आपको सामग्री दे दूंगा। अभी आपके सामने देखिए आंदोलनों की भी एक फाइल आएगी, जैसे आप ये देख पा रहे होंगे चिपको आंदोलन। तो चिपको आंदोलन के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है। अब चिपको आंदोलन के बाद ये कुछ महत्वपूर्ण आंदोलन है, जैसे शांत घाटी आंदोलन आपके सामने है। शांत घाटी, एक मिनट, शांत घाटी आंदोलन। तो शांत घाटी आंदोलन साइलेंट वैली मूवमेंट भी कहा जाता है। शांत घाटी आंदोलन जो 1973 में हुआ था, ये जो है केरल के पलक्कड़ जिले में हुआ था। शांत घाटी आंदोलन 1973। सुगाथा कुमारी इस आंदोलन से जुड़ी थी।
और ये क्या था? सामाजिक आंदोलन था, ठीक है। इसमें क्या हुआ? इसमें भी जो है ये पर्यावरण सुरक्षा के लिए, मतलब जो केरल की शांत घाटी थी उसके कहीं ना कहीं वन के संसाधनों की सुरक्षा के लिए आंदोलन शुरू किया गया। तो केरल में भी 1973 में आंदोलन हुआ। मैत्री आंदोलन बहुत बात का है, ये 1994 में हुआ, मतलब उन्नीस सौ चौरानवे में। ये कहाँ हुआ? उत्तराखंड के ही चमोली जिले में हुआ और कल्याण सिंह रावत इस आंदोलन से जुड़े थे। मतलब जनक कौन थे, प्रमुख कौन थे? ये थे। जंगल बचाओ आंदोलन भी हुआ, ये बिहार के सिंहभूमि जिले में हुआ। तो ये सब महत्वपूर्ण आंदोलन है जो आपको जानने हैं, ठीक है। ये मैं पढ़ाऊंगा आपको, जब टॉपिक में आंदोलन पढ़ाऊंगा तो बहुत अच्छे से पढ़ा के इसका मटेरियल आपको दूंगा। नर्मदा बचाओ आंदोलन है आपके सामने। नर्मदा बचाओ आंदोलन 1985 में हुआ। मेधा पाटकर का नाम वैसे आपने सुना होगा, मेधा पाटकर नर्मदा बचाओ आंदोलन से संबंधित है, मध्य प्रदेश जिले में यह हुआ। बाबा आमटे, अरुंधति राय, आनंद पटवर्धन, ये नाम ऐसे हैं जो इस आंदोलन से जुड़े हैं। चाहे बाबा आमटे हो, चाहे मेधा पाटकर हो, चाहे अरुंधति राय हो, इन नाम, अगर ये नाम आपसे सवाल में पूछे जाते हैं तो आप याद रखिएगा कि ये नाम किस चीज़ से संबंधित है, किस आंदोलन से संबंधित है, नर्मदा बचाओ आंदोलन से, ठीक है। नवधान्य आंदोलन है, वंदना शिवा के द्वारा किया गया, ये वंदना शिवा के द्वारा। तरुण भारतीय आंदोलन है। अब देखिए इसमें सारे आंदोलन महत्वपूर्ण नहीं है, नवधान्य आंदोलन आप पढ़ लीजिए, आप पढ़ लीजिए इसको, नर्मदा बचाओ आंदोलन, मैत्री आंदोलन पढ़ लीजिए, शांत घाटी आंदोलन पढ़ लीजिए और चिपको आंदोलन पढ़ लीजिए, इतना आपके लिए पर्याप्त है बस। अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न जो आपके सामने है प्रोजेक्ट टाइगर से संबंधित है। जैसा कि आपको पता है कि हमारा राष्ट्रीय पशु क्या है, टाइगर या बाघ है, रॉयल बंगाल टाइगर। तो ये जो है, जो रॉयल बंगाल टाइगर है, इसके संरक्षण के लिए प्रोजेक्ट टाइगर शुरू हुआ था। प्रोजेक्ट टाइगर इसी के संरक्षण के लगभग इस समय आप जान रहे होंगे दो हज़ार नौ सौ सड़सठ, दो हज़ार अठारह में जो गणना हुई तो दो हज़ार नौ सौ सड़सठ, दो हज़ार नौ सौ सड़सठ बाघ इस समय बचे हुए हैं भारत में, ठीक है। लगभग तीन हज़ार आप समझ सकते हैं, इनकी गणना होती है, अठारह की जो गणना है उसका आंकड़ा है ये। तो इनको बचाने के लिए जो है ये टाइगर आंदोलन प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई। ये पूछ रहा है कब ये शुरू हुआ, तो ये 1973 में शुरू हुआ, 1973 में शुरू हुआ, ये बात आप याद रखिएगा। ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, जैसे हाथी को बचाने के लिए शुरू हुआ, कछुआ को बचाने के लिए शुरू हुआ। तो इसी तरह जो है प्रोजेक्ट टाइगर सबसे महत्वपूर्ण है, इसको आप जरूर याद रखिएगा। एक अप्रैल को शुरू हुआ ये, एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर।
ये बात आपको याद रखनी जो टाइगर की सुरक्षा से संबंधित है। अगला प्रश्न देखिए, अगली स्लाइड में आपको ये दिखेगा कौन कौन से जो है, यहीं पर एक स्लाइड में मैं बताऊँगा कि किसमें जो है कौन कौन सा प्रोजेक्ट कब कब चलाया गया और किस जीव से संबंधित है। तो आप यहाँ देखिए, एक आपके सामने प्रश्न है, ये प्रश्न फ्लोरा और फाना से संबंधित है। फ्लोरा के जैसा कि आपको पता है, फ्लोरा मतलब वनस्पति होता है, वनस्पति। फाना किस चीज से संबंधित है? जंतु से। दोनों जीवों में आएँगे, लेकिन जब वनस्पति की बात होगी तो उसको फ्लोरा कहा जाएगा और फना मतलब क्या होता है? जंतु होता है। तो ये अब जब इसका अर्थ आप जानते ही हैं तो ये प्रश्न आप बहुत आसानी से कर लेंगे, पेड़ पौधे और जंतुओं को। तो ये इसका सही उत्तर क्या है? ए। ए में क्या है? पेड़ पौधे एवं जंतु को। आपको और विकल्प देखने की जरूरत ही नहीं है। तो चलिए दूसरा प्रश्न देख लेते हैं जल्दी से। दूसरा प्रश्न आपके सामने है, किसके नेतृत्व में, देखिए वही सवाल रिपीटेड है, किसके नेतृत्व में चिपको आंदोलन, चिपको मूवमेंट किसके नेतृत्व में चलाया गया? सुंदरलाल बहुगुणा, अमृता देवी विश्नोई, मेधा पाटकर आपने देखा है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन से संबंधित है, ए के बनर्जी। तो यहाँ हमको हमारा सही उत्तर पहले विकल्प में है, ए विकल्प में है सुंदरलाल बहुगुणा। चंडी प्रसाद भट्ट होता तो वो भी विकल्प में होते, गौरा देवी होता तो भी विकल्प में सही था, ठीक है। तो यहाँ पर किसका नाम है? सुंदरलाल बहुगुणा। चूंकि इनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है तो इसलिए इनका नाम अक्सर जो है इस आंदोलन से जोड़ा जाता है। चलिए अगला देख लीजिए, अगला प्रश्न देख लीजिए। इसमें देखिए आंदोलनों के जो प्रणेता है उनके बारे में एक स्लाइड है। पारिस्थितिकी तंत्र के जनक रामदेव मिश्रा जी को कहा जाता है। अब देखिए हरित क्रांति, जो वैश्विक हरित क्रांति है, इसके जनक मैंने आपको पहले ही बताया, ये कौन है? नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलॉग, ये वैश्विक हरित क्रांति के जनक है। भारत में जब ये बात होती है हरित क्रांति की, तब इसके लिए किसका नाम लिया जाता है? एम एस स्वामीनाथन जी का, जो कृषि वैज्ञानिक थे। इनके बारे में मैंने बताया कि इनको जो है पद्मश्री पुरस्कार भी प्राप्त हुआ और इन्होंने मैक्सिको के जो बीज थे, इन्होंने जो मैक्सिको के गेहूँ के बीज थे उनको लाके पंजाब की घरेलू किस्मों से संकर कराया, क्रॉस कराया और नई उन्नत किस्मों के गेहूँ के बीज पैदा किए, जिससे क्या हुआ, उत्पादकता में बहुत सुधार आया। अब देखिए चिपको आंदोलन से संबंधित सुंदरलाल बहुगुणा आपके सामने दिया गया है। वृक्ष मित्र किसको कहा जाता है? जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया था, सुंदरलाल बहुगुणा। अगर आती है वृक्ष मित्र की संज्ञा किसको दी जाती है प्रश्न में, तो आप किसका नाम लेंगे? सुंदरलाल बहुगुणा का। जल पुरुष, ये भी मैं आपको बताया कि राजेंद्र सिंह जी जो हैं, इनको जल संरक्षण की दिशा में इनका महत्वपूर्ण योगदान है, तो इसलिए इन्हें जल मित्र भी कहा जाता है। टाइगर मैन ऑफ इंडिया मतलब बाघों के संरक्षण के लिए जो प्रयास किया गया वो कैलाश सांखला द्वारा जो है किया गया, इनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है हमारे राष्ट्रीय पशु के संरक्षण की दिशा में, ठीक है। डॉल्फिन मैन, डॉल्फिन जैसा कि आपको पता है कि जलीय जीव घोषित किया गया है, भारत का जलीय जीव से घोषित किया गया है, तो इसके संरक्षण के लिए जो योगदान है वो रविंद्र सिन्हा का है। ये व्यक्ति तो ऐसे हैं जिनका कहीं ना कहीं किसी क्षेत्र में योगदान है, तो इनसे आप परिचित हो लेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा।
नर्मदा बचाओ आंदोलन बहुत बड़ा आंदोलन है, तो यहाँ आप देख ही रहे हैं नर्मदा बचाओ आंदोलन के लिए मेधा पाटकर, बाबा आमटे का नाम प्रमुख है, तो आप इनको याद कर लीजिएगा। श्वेत क्रांति, श्वेत क्रांति वर्गीज कुरियन, जो दुग्ध क्रांति थी, श्वेत क्रांति थी, जिसका दूध के उत्पादन से संबंध है, वो किसके द्वारा किया गया? वर्गीज कुरियन के द्वारा किया गया। तो ये महत्वपूर्ण व्यक्तित्व है जिनका पर्यावरण की दिशा में कुछ न कुछ योगदान है या तकनीक की दिशा में कुछ न कुछ योगदान है। तो ऐसे जो महत्वपूर्ण व्यक्तित्व हैं इनके नामों से आप परिचित हों और इनके बारे में भी कुछ जानकारी आप इकट्ठा करें। मैं आपको नोट्स बना के दूंगा ही दूंगा, लेकिन आप जहाँ से भी पढ़ रहे हो उनके बारे में जानकारी इकट्ठा करें, ठीक है। यही सारे सवाल आपसे पूछे जाएंगे। तो आज की सीरीज में बस इतना ही, और प्रश्नों की सीरीज को जो है एक दो सीरीज और कंटिन्यू करेंगे, इसके बाद टॉपिक पढ़ाएंगे। अगर आपको इससे कुछ सहायता मिल रही है, समझ विकसित हो रही, तो आप इसको कमेंट में बताएं, अपनी, अपने सुझाव दें कि इससे आपको मदद मिल रही है। नहीं तो इसमें जो भी है मैं टॉपिक से शुरू करूंगा। हम सवालों के विश्लेषण से थोड़ा सा आपको समझाने का प्रयास कर रहे हैं ताकि पूरे एरिया को आप समझ पाएँ कि कहाँ से हमको पढ़ना है। उसके बाद टॉपिक खत्म होने में देर भी नहीं लगेगी। और दूसरी चीज़, हम सवालों के साथ टॉपिक आपका पढ़ा भी रहे हैं और एक दो सीरीज और चलाएंगे, उसके बाद हम सीधे टॉपिक पे आएंगे। तो बेहतर है कि आप सवालों का अभ्यास अच्छे से करें और ये समझने का प्रयास करें कि कहाँ कहाँ से सवाल पूछे जा रहे हैं। अगर क्लास भी आप रेगुलर देख रहे हैं तो आपके बहुत सारे प्रश्न ऐसे ही तैयार हो जाएंगे और टॉपिक भी तैयार हो जाएंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली क्लास में दोस्तों। अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें, सावधान रखें रहें और अपनी पढ़ाई को जो है अच्छे से करते रहें, क्योंकि एग्ज़ाम कभी न कभी होगा ही, चाहे टलेगा तो भी कभी न कभी होगा। इसलिए मेहनत से बिल्कुल ना बचें और कंटिन्यू अपनी पढ़ाई जारी रखें। चलिए जय हिंद दोस्तों।